Hello friends, welcome to Srirekha kitchen. चलो आज बनाते हैं homemade mixture, जो कि आपको दिवाली में अच्छा काम को आएगा लोगों को सर्व करने के लिए। जो है आप दिवाली पार्टी में यूज़ कर सकते हैं, ऐसे भी स्टोर करके रख सकते हैं। पहले बनाएँगे homemade जो है सेव बनाएँगे। पहले मैंने लिया है एक कप बेसन और एक जो है हाफ कप मैंने चावल का आटा लिया है। उसमें मैंने थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा हींग, नमक, चिली पाउडर, नमक ज़्यादा नहीं डाला, नमक थोड़ा ही डाला है। और जो होते हैं कैरम सीड्स जो है अजवाइन, वो थोड़ा सा ही डाला है। थोड़ा थोड़ा ही डालेंगे, ज़्यादा नमक नहीं डाल रही हूँ क्योंकि बाद में mixture में हम कैसे तो भी नमक डालना ही है। और थोड़ा थोड़ा पानी में डाल के हम गूंद लेना है आटा। इसमें मैंने गरम करके ऑयल को जो है उसमें डाला है। आटा गूंदने के लिए हम यूज़ करेंगे। उसको एक अच्छे से डो, सॉफ्ट डो कर लेंगे, बना के रख लेंगे पाँच मिनट के लिए। उसके बाद हम ये जो होता है मुरकुलू का जो मशीन आता है ना, सेव का मशीन, उसमें ही हम डाल के उसको ऑयल में हम धीरे धीरे करके छोड़ेंगे। ऑयल जो है मीडियम हॉट रहना चाहिए और आप अपने हिसाब से आप अपना क्वांटिटी कर सकते हैं। पतला वाला ले सेव ले सकते हैं, मोटा वाला ले सकते हैं। मेरे पास पतला वाला जो है ज़्यादा सेव का मशीन मिला नहीं, तो मैं थोड़ा सा मोटा सेव ही लेती हूँ। मोटा सेव ही अच्छा दिखता है mixture में। फिर उसको हम जो है एक बार झाग एकदम से पलटेंगे नहीं, अच्छे से एक बार झाग आने के बाद ही झाग में दो मिनट के लिए उसको छोड़ देंगे ऑयल में। उसके बाद ही हम इसको पलटेंगे। ज़्यादा भी जलाना नहीं है, थोड़ा सा करके निकाल देंगे। फिर ऐसा करके पूरे के पूरे मैंने जो है अपने हिसाब से अपने क्वांटिटी लीजिए, आप जितना चाहो उतना बना सकते हो। मैंने एक पतला वाला सेब भी यूज़ किया। मैंने पतला वाला जो है मेरे पास जो मशीन का है, ये थोड़ा सा हार्ड था, थोड़ा जल्दी से निकल नहीं रहा था, तो इसलिए मैंने ज़्यादा पतला वाला सेब नहीं बनाया। मोटा वाला सेब ही मैंने थोड़ा सा ज़्यादा बनाया। मोटा वाला सेब ही mixture में जो है अच्छा लगता है। उसको बाद में हम तोड़ देंगे और छोटे छोटे टुकड़े में काट लेंगे। ऐसा हाथ से तोड़ के उसको छोटा छोटा टुकड़ा कर लीजिए। फिर और एक बार भी मैंने ऐसे ही किया, ऐसे और और एक कप लेके और एक चाव, मुझे लगा कि थोड़ा कम क्वांटिटी था तो इसलिए मैंने और एक बार भी सेम ऐसा टोटल मैंने दो कप बेसन लिया है और एक कप चावल का आटा से ये पूरा बना है। उसके बाद सेब बन के मैं हम मैंने हाथ से उसको तोड़ के छोटा छोटा टुकड़ा काट लिया। फिर नेक्स्ट बनाऊँगी मैं बूंदी, जो है सेब बूंदी बनाऊँगी। एक कप मैंने बेसन लिया है, थोड़ा सा गर्म ऑयल मैंने उसमें डाला है और वाटर डाल के उसको एक जो है पूरा रनिंग रनिंग कंसिस्टेंसी बनाएँगे बूंदी के लिए। फिर धीरे से जो झारा आता है, बूंदी का झारा होता है, उसमें थोड़ा थोड़ा करके हम इसको बूंदी को डालते जाएँगे। पहले फर्स्ट वाला जो थोड़ा चिपटा बन गया मेरा बूंदी, उसके बाद नेक्स्ट अच्छा ही बूंदी बना। चिपटा क्यों बना मीन्स ऑयल ज़्यादा गर्म नहीं था तब मैंने डाल दिया था। ऑयल अच्छा गर्म होना चाहिए बूंदी हम जब डाल रहे हैं एकदम से पूरा आप मत डालिए, थोड़ा थोड़ा करके बनाइए, तब भी जाके बूंदी करेक्ट शेप में आता है। फिर हमारा सेब भी हो गया और बूंदी भी हो गया। इसको ठंडा करने के लिए हम थोड़ी देर छोड़ देंगे। पोहा को भी ऐसे ही मैंने ऑयल में एकदम से पोहा को मत डालिए, ऐसे एक बड़ा सा छन्नी लेके उसमें ही थोड़ा थोड़ा फ्राई करते हुए जाइए पोहा को। पोहा को भी ऐसे मैंने दो कप पोहा लिया है, वो अपने क्वांटिटी के हिसाब से, अपना अंदाज के हिसाब से आप जितना चाहते हो उतना बना सकते हैं। मैंने दो कप पोहा लिया है, दो कप पोहा को ऐसे ही छन्नी के ज़रिए ही आप फ्राई कीजिए, डायरेक्ट ऑयल में मत डालिए पोहा, नहीं तो फिर निकालने के लिए ज़्यादा हो जाएगा और ज़्यादा ऑयली ऑयली भी बन जाएगा। इसलिए एक बड़ा सा छन्नी में जो है फ़िल्टर में हम डाल के ऐसा बना सकते हैं। पोहा ऐसे दो कप पोहा को मैंने कर लिया। कॉर्नफ्लेक्स को भी वैसे ही बड़े छन्नी के ज़रिए हम कॉर्नफ्लेक्स थोड़ा सा डाल के वो भी ये करके फ्राई करके हम निकाल देंगे। एकदम से ऑयल में मत डालिए, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट प्लेट में रखेंगे। फिर बाद में ठंडा होने के बाद हम सब एक साथ असेंबल करेंगे। फिर सेम छन्नी में मैंने जो है जो मूंगफली होता है पीनट्स, उसको भी मैं डाल दूँगी और अच्छे से फ्राई कर लूँगी। ऐसे धीरे धीरे जितने भी ड्राई नट्स है आप धीरे धीरे करके फ्राई कर सकते हैं, अपने अंदाज के हिसाब से ले सकते हैं जो ड्राई फ्रूट्स चाहिए। और मैंने काजू लिया इसमें, काजू भी ज़्यादा हंड्रेड ग्राम्स काजू आसपास होगा वो लिया है। अपने अंदाज के हिसाब से आप ड्राई फ्रूट्स शामिल कर सकते हैं। आप चाहो तो और दूसरा वाले भी कोई भी डाल सकते हैं आप ड्राई फ्रूट्स, किशमिश डाल सकते हैं, मैं नहीं डाला किशमिश मैंने। रोस्टेड चना को भी वैसे ही मैंने फ्राई कर लिया। बड़ा से छन्नी में ही करिए, डायरेक्ट ऑयल में डालेंगे तो ऑयली ऑयली हो जाता है, फिर वो ज़्यादा ऑयल खींच लेता है। ऐसे ही करके अलग अलग प्लेट में रखेंगे। और करी लीव्स भी इसमें डालिए, करी लीव्स से भी इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ऐसे homemade mixture बहुत अच्छा रहता है, स्टोर करके आप डब्बे में आराम से रख सकते हैं और दिवाली पार्टी में कर सकते हैं। ये फिर मैंने सेव ये लिया, सब कुछ ठंडा हो चुका है। बूंदी को उसमें मिक्स किया, बूंदी को अच्छा मिक्स होने के बाद पोहा को भी जो फ्राई फ्राइड पोहा है वो भी मिक्स किया, कॉर्नफ्लेक्स को भी एकदम से मिक्स किया। जितना ड्राई फ्रूट्स है उसको भी मैं थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करते जाऊंगी। और जो है करी लीव्स और रोस्टेड चना वो भी मैं मिक्स किए। फिर फिर मैंने एक चम्मच लिया है, अपना अंदाज के हिसाब से थोड़ा थोड़ा करके नमक डालिए, एकदम से पूरा नमक मत डालिए। चिली पाउडर दो चम्मच चिली पाउडर और चाट मसाला भी थोड़ा डाला है। एकदम से पूरा मत डालिए, नमक ज़्यादा हो जाएगा, थोड़ा थोड़ा करके डालिए, टेस्ट कीजिए, फिर आप थोड़ा थोड़ा डालिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब।